गाइस, स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Aman Cool में। आज हम लाए हैं क्लास नाइन्थ के बच्चों के लिए आपका संस्कृत का न्यू सेशन 2023 22-23 का सिलेबस आज हम डिस्कस करेंगे। तो इसमें हम चैप्टर्स भी मार्क कर लेंगे कौन कौन से चैप्टर आपके संस्कृत में आएंगे एंड अब हम इसका पूरा पेपर पैटर्न भी डिस्कस कर लेंगे। तो आपको पता है जो आपका पेपर है वो टोटल एटी मार्क्स का आएगा। पूरा फाइनल टर्म में एक ही पेपर होगा। आप आ, पेपर तो होंगे बट मार्क्स आपके एटी मार्क्स एनुअल टर्म जो लास्ट में आपका पेपर होगा उसी के लगेंगे। एटी मार्क्स का होगा, ट्वेंटी मार्क्स जो बचेंगे वो इंटरनल असेसमेंट, आपका कोई पीटी हो, कोई यूटी हो और आपका जो प्रोजेक्ट वर्क होते हैं वो उन सब में ट्वेंटी मार्क्स उसमें से जाएंगे। तो एटी मार्क्स आपको कवर करने हैं। तो एटी मार्क्स का पेपर कैसा आएगा, कौन कौन से चैप्टर आएंगे, क्या क्या ग्रामर आएगी, वो हम डिस्कस कर लेते हैं। जो पेपर होगा उसका चार जो है फोर सेक्शन होंगे, चार खंड होंगे। खंड का में आपका अपठित अवबोधनम जो कि दस मार्क्स का आएगा, जो गद्यांश होता है ना, अनसीन पैसेज। खंड खा में आपका रचनात्मक कार्य यानी ग्रामर का पंद्रह मार्क्स का आ जाएगा। फिर व्याकरण भी आ जाएगी पच्चीस मार्क्स की खंड गा में, और खंड डा में पठित अवबोधनम यानी आपको एक पैराग्राफ दे रखा होगा चैप्टर में से, कोई एक पोएम का थोड़ा सा पैरा दे रखा होगा और एक नाटक का आपका थोड़ा सा पैरा दे रखा होगा जो कि तीस मार्क्स का होगा। टोटल आपका अस्सी मार्क्स बनेगा यहाँ पे। अब हम इसे डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले पठित अवबोधनम में यानी खंड का में एक गद्यांश दे रखा होगा अस्सी से सौ शब्द में, उसमें आपको ये चार प्रश्न पूछे जाएंगे। मार्क्स आपको दे रखे हैं दो, आ, ये इसके दो प्रश्न होंगे, इसके भी दो प्रश्न होंगे, इसका एक प्रश्न होगा, इसके तीन प्रश्न होंगे। टोटल दस मार्क्स हो जाएगा। अब ये क्या है, अति लघुत्तम यानी जो आपके एक पदेन के शब्द होते हैं, फिर पूर्ण वाक्य, फिर शीर्षक लिखना होता है और भाषिक कार्य यानी कोई पर्यायवाची बताओ इस शब्द का या फिर कोई इसका विलोम बताओ और गद्यांश में से, तो ये आपका दस मार्क्स का आ जाएगा। फिर खंड खा में आपका आ जाएगा रचनात्मक कार्य। औपचारिक या अनौपचारिक पत्र लिखा हुआ होगा, आपको मंजूषा में से फिल करना होगा। पूरा पत्र लिखा, आधा पत्र लिखा के आया होगा, आपको फिल करना है, ये पाँच मार्क्स का। फिर चित्रवर्णम या अनुच्छेद लेखम, दोनों में से कोई एक करना होगा, तो दोनों में से कोई एक करना है, पाँच मार्क्स का ये भी आ जाएगा। फिर हिंदी, अब हिंदी में आपको दे रखे होंगे सेंटेंस, आपको उन्हें संस्कृत में करना होगा और ये पूरा वाक्य भी करना होगा, तो ये भी पाँच मार्क्स का, तो ये हो गया पंद्रह मार्क्स यहाँ बन गए। खंड गा में आपका आ जाएगा संधि चार मार्क्स की, शब्द रूपाणी चार मार्क्स के, धातु रूपाणी चार मार्क्स के, ये विकल्प में दे रखे होंगे आपको। कारक उपव्यक्ति ये भी चार मार्क्स का, आपको चार ऑप्शन दे रखे होंगे, कोई एक टिक करना होगा, ऐसा है। प्रत्यय आ जाएंगे, ये भी बहुविकल्प। संख्या ये आपको लिखनी होगी, उपसर्ग भी लिखना होगा और अव्ययानी, ये तीन मार्क्स का, ये दो और ये दो और ये दो।
टोटल हमारा पच्चीस मार्क्स की ग्रामर आ जाएगी। फिर खंड गा में एक गद्यांश दे रखा होगा जो कि आपका बुक से पढ़ा हुआ होगा, जो कि पाँच मार्क्स का आएगा। बुक का ही चैप्टर का थोड़ी सी चार पाँच लाइन दे दी जाएगी और इसमें पूर्ण एक पदेन, पूर्ण वाक्यन और भाषिक कार्य का एक क्वेश्चन पूछा जाएगा। फिर ऐसी पद्यांश में होगा, ये भी पाँच मार्क्स का। फिर नाट्यांश दे रखा होगा, वो भी पाँच मार्क्स का। फिर प्रश्न निर्माण आ जाएँगे आपके चार मार्क्स के। अन्वय तथा भावार्थ आपका तीन मार्क्स का आ जाएगा। घटनाक्रम अनुसार, यानी ये मेन क्वेश्चन है जो कि चार मार्क्स का आता है हर बार। अब आपको कोई भी चैप्टर की स्टोरी दे रखी होगी उल्टा पुल्टा करके, यानी पहले ये हुआ था तो ये आठवें नंबर पे दे दिया, पहले ये हुआ था तो वो दूसरे नंबर पे, आपको लाइन से बताना है स्टोरी को, और संस्कृत में लिखा होगा आपको खुद हिंदी का अनुवाद करना होगा, तो आपको ये करना है। फिर नाइनटीन में आपको प्रसंगानुसार अर्थचन्यम और शब्दानुगम अर्थे सहलम, ये आपके दो दो मार्क्स के जो प्रसंग दे रखा होगा उसका अर्थ आपको चुन के लिखना होगा। तो ये भी आपके बहुत छोटे छोटे वर्ड आंसर होंगे दो दो मार्क्स के। टोटल तीस मार्क्स बनता है, यहाँ पे आपका पूरा जो पेपर है वो अस्सी मार्क्स का बन जाता है। अब हम इसके सबसे पहले चैप्टर डिस्कस कर लेते हैं। तो आपकी जो आपके चैप्टर पूरे एनुअल टर्म के एग्जाम में आएंगे। चैप्टर नंबर वन प्रथम पाठ भारतीय संस्कृति, चैप्टर टू आपका स्वर्ण काका, चैप्टर थ्री गोदोनम, चैप्टर फाइव सुक्ति मौक्तिकम, चैप्टर सिक्स भ्रांतोबाला, चैप्टर नाइन सिक्ता सेतु, चैप्टर टेन जटायु शौर्यम, चैप्टर इलेवन पर्यावरण और चैप्टर ट्वेल्व वांडबनम प्राण स्वरूपम। तो ये चैप्टर आपके टोटल एनुअल एग्जाम में आएंगे। टोटल कितने आपके ये नौ चैप्टर्स हैं और चैप्टर नंबर मार्क कर लीजिए, chapter number one two three five six nine ten eleven और ट्वेल्व, ये चैप्टर्स आपके नंबर हैं, चैप्टर के नंबर आप इन्हें मार्क कर लीजिए। ये चैप्टर आपके आएंगे। बुक का नाम आपको पता है शेमोशी है और आपकी ग्रामर की अलग बुक होती है। तो I hope आप अपना संस्कृत का सिलेबस अच्छे से समझ गए होंगे। इसका लिंक का pdf मैंने चैनल नीचे आपको सिलेबस डाउनलोड कैसे करना है उस पर भी मैंने वीडियो डाल दी है, कैसे डाउनलोड करते हैं आप वहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं सारे सब्जेक्ट का सिलेबस। और समझना है सिलेबस को तो उसके चैनल की वीडियोस भी हर हर सब्जेक्ट की वीडियोस चैनल पे डल रखी है, तो आप उन्हें भी देख सकते हैं और अपना अच्छे से जो भी चैप्टर्स आपको मार्क करने हैं उन्हें आप पढ़ सकते हैं। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करें। Thanks for watching, bye bye guys.